जय माता दी। आप सभी को मेरी ओर से कैसे हो आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर एक नए ब्लॉग में। और आज का जो ब्लॉग है ना, वो आप लोगों के बहुत सारे सवालों के जवाब है जो मुझे देने हैं, आप लोगों से बात करनी है, क्योंकि वैसे तो मैंने कल वीडियो में बताया था, पर मुझे लगता है कि आप बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने वीडियो ध्यान से नहीं देखा है। और यही बात थी कि मैं आप लोगों के साथ में शेयर करना नहीं चाहती थी, क्योंकि मुझे पता है आप लोग भी मेरी एक फैमिली हो और मेरे दुख में आप भी दुखी होती हो, क्योंकि हमारा और आपका जो रिश्ता है वो दिल से जुड़ा हुआ है, अपने परिवार की तरह जुड़ा हुआ है। पर बहुत दिन हो गए थे तो मैं नहीं डाल रही थी वीडियो, इसीलिए मैंने बताया। और आप सभी लोगों ने कमेंट किए हुए हैं, मैंने सबके कमेंट पढ़े हैं। फिर मुझे लगा कि नहीं, मुझे डिटेल में बताना चाहिए। मुझे खुद शर्म आ रही थी, कैसे बताऊं मैं, नहीं कुछ पता लग रहा है। इतना सब कुछ हो गया और मैं अपने मुंह से बोलूं, क्योंकि मुझे खुद भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जो होना है वो हो जाता है, इसमें कोई कुछ नहीं कर सकता। और ये हालात कुछ ऐसे थे कि मैं वीडियो नहीं बना पाई एट the support. तो सबसे पहले लोगों ने पूछा था कि आपकी गाय को क्या हुआ, तो मेरी गाय को कुछ भी नहीं हुआ, बस मेरी किस्मत फूट गई। और फिर आपने कमेंट किया था कि आपके बच्चे, माताजी और आपके हस्बैंड सभी लोग ठीक है, पर मेरी माताजी जो है वो बीमार है। वो तो आपको पता ही है, बीमार ही रहते हैं आजकल, थोड़े ज़्यादा चल रहे हैं। ऐसा कौन चाहता है कि मेरे परिवार को कोई नुकसान हो, है ना। तो <clears throat> मैंने क्या सोचा था, पहले मैं खुद ही सोच रही थी कि जब परेशानियां आई ना तो एक साथ में सारी परेशानियां आई। गाय को कुछ भी नहीं हुआ। दोपहर का टाइम था, शुक्रवार था, यानी कि आज नौ दिन हो गए, नौवां दिन है आज, शनिवार है। और शुक्रवार को हुआ, दिन में सवा बारह बजे का टाइम था। मैं पानी पिला करके पशुओं को घर की तरफ आ रही थी और उसने पानी पिया, दो माँ बेटी ने, उन्होंने दोनों ने पानी पिया। तो पानी पी करके जैसे ही वो मुड़ी ना, वहाँ से वो एकदम उसका पैर फिसला सड़क से और वो बहुत नीचे खाई में जा गिरी। मैंने वीडियो नहीं बनाई, आप लोगों के साथ में शेयर भी नहीं करी है, क्योंकि मैं ना, मेरे पास उसकी बहुत सारी वीडियो है, मैं उनको देखती हूँ ना, अब बहुत याद आती है मुझे उसकी। मैं उनको देखती हूँ ना तो मुझे बहुत दुख होता है, बहुत दुख होता है, क्योंकि वो ना मेरे परिवार का एक हिस्सा था। जैसे ना किसी का होता है ना कि किसी का कोई कमाने जाता है बड़ा, तो कमा करके घर लाता है, तो मेरी गाय भी इसी तरह से कमाती थी। और मुझे ना हर महीने आठ नौ तारीख का इंतज़ार रहता था, क्योंकि उसके बिना ना मेरी ज़िंदगी की कल्पना भी नहीं मैंने की कभी कि ऐसा हो जाएगा। और बूढ़ी होती तो तो मैं मान जाती कि चलो, अभी वो दूसरी बार उसकी डिलीवरी हुई थी और वो दस लीटर दूध देती थी। अब आप मान लीजिए, मैंने अभी दस महीने पहले ना एक गाय लाई थी, पूरे तीस हज़ार की गाय थी वो। और आपको पता है मैं अपनी गाय की ज़्यादा कीमत नहीं आंकती हूँ। मैं नहीं बोलती कि वो दस हज़ार की थी, बीस हज़ार की थी, पर आप खुद ही आइडिया लगा लीजिए कि वो कितने की होगी। जब हम लोगों से लाते हैं ना पशु खरीद के, तब हमें पता चलता है कि पशु की कीमत क्या होती है। और मैंने उसको अपने बच्चों की तरह पाला था, तो मैंने तो उसको कभी ये नहीं सोचा कि ये गाय है, मैंने सोचा था वो मेरे परिवार का एक हिस्सा है। ये फ्रेंड्स, ये जो वहाँ पर मोड़ है ना, ये मोड़ है, यहाँ पर हमारी जो बावड़ी है, यहाँ पर आपको मैंने बहुत बार बताया हुआ है, क्योंकि हम ना यहाँ पर पशुओं को पानी पिलाने जाते हैं, खुद भी पानी यहीं से लाते हैं, पशुओं को भी पानी पिलाते हैं। तो उसने जैसे ही पानी पिया ना और वहाँ से मुड़ी वो, तो वहाँ से सड़क से वो सीधा नीचे गिरी और नीचे जा कर के वहाँ पर पड़ी जहाँ पर ये लास्ट में नीचे खेत दिखाई दे रहे हैं ना, और ये बड़ा सा पत्थर आपको दिखाई दे रहा होगा, जूम करने की कोशिश करूँगी, ये देखिए। तो ये जो बड़ा सा पत्थर है ना, उसके नीचे ही हमने उसको वहीं गड्ढा करके दफना दिया है और वो वहाँ से ऊपर से गिरी और वहाँ पर, तो आप आइडिया लगा सकते हो, वो जैसे ही गिरी, चढ़ गिरते गिरते पता नहीं कैसे उसने दम तोड़ा। और मुझे दुख इस बात का आता है कि क्या बताऊँ मैं, कुछ नहीं बता सकती। चलो फिर भी मैंने, लोगों ने मुझे बहुत कहा, मैंने जैसे तैसे करके ना, वो होते ना कि मन मना लिया, चलो हो गया तो हो गया। फिर मैंने जैसे मैंने देखा उसको कि ऐसे ऐसे हो गया, फिर मैंने अपने हस्बैंड जी को फ़ोन किया, वो पास में ही थे काम पे लगे हुए। मैंने बोला कि ऐसे ऐसे हो गया है, तो वो आए और गांव के तीन चार लोग और भी थे। फिर उन्होंने वहीं पे गड्ढा दफनाया, उसको दफना दिया। मैंने बोला ठीक है चलो, क्या पता किस्मत मेरी में था या उसकी उम्र जो है वो पूरी हो चुकी थी, हो गया सो हो गया। उसके बाद में <clears throat> जंगली जानवर तेंदुआ हमारे यहाँ पे बहुत होते हैं, और वो मतलब बकरियों को ले गया उठा करके। तो इस तरह से हम, आप बताओ ना, किसी के पास दो पशु होते हैं, किसी के पास तीन पशु होते हैं, और मेरे पूरे सात, एक मेरी गाय और बकरियाँ, मेरे पूरे सात पशु ना दस दिनों में, सिर्फ दस दिनों में नष्ट हो गए। कैसा लगता होगा मुझे। आपको पता है फ्रेंड्स, मैं सुबह से ना शाम मेरी इन्हीं पशुओं के बीच में होती है। क्यों होती है कि मेरे बच्चे, चलो हम तो मानो हम गरीब थे, हमने ये नहीं कभी जाहिर किया क्या है कुछ भी नहीं, पर मैं कोशिश यही करती हूँ कि हमने जो टाइम देखा ना वो हमारे बच्चे नहीं देखे। तो मैं सुबह से शाम तक ना इन्हीं पशुओं के साथ रहती हूँ। आप आइडिया लगाओ कि <clears throat> आजकल ना पाँच और सात हज़ार में, दस हज़ार में कोई बकरी नहीं देता हमें, बड़ी बकरी कोई हमें बकरा नहीं देता। जब हम मार्केट में जाते हैं ना, पंद्रह अठारह अठारह हज़ार रुपये की वहाँ पे कीमत आंकते हैं। मेरे सात पशु नष्ट हो गए सिर्फ दस दिनों में और मेरी पूरी गौशाला खाली। इतने पशु लोग कुल पालते हैं, जितने मेरे पशु आधे नष्ट हो गए। क्या बीती मेरे ऊपर, क्या सोचूं मैं, किसको दोष दूं? अपनी फूटी हुई किस्मत को दोष देती हूँ। जो कमाने का जरिया था वही नहीं रहा। आप लोग तो बोलते ना कि चलो हो जाता है, करने की चीज़ है, मैं मानती हूँ हो जाता है, पर मैं लाऊंगी कहाँ से, कहाँ से करूँगी मैं? जो कमाने वाली थी वो तो रही नहीं। वो भी सही था, चलो उसको भी सही माना, हो गया। अभी <clears throat> आपको पता है हिमाचल में कितना मौसम ख़राब हो रहा है, तो <clears throat> तूफ़ान और ओले बरसे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, हमारे सबकी नुकसान हुआ, फसलों का नुकसान हुआ, पेड़ पौधे नए फूल थे, किसी में नए फल थे, सब टूट के नहस तहस हो गया। और उसी तूफ़ान में, उसी बारिश में मेरा घर उड़ गया पूरा, मेरे घर की छत उड़ गई, घर में दरारें पड़ गई, इधर उधर से जो फ्लड आया ना पानी का, वो सीधा घर के बीच सेंटर में लगा जा कर के और पूरे घर के अंदर पानी पानी, छत उड़ गई। क्योंकि उस पर पहले स्लेट थे, जैसे गिरते रहे नीचे टूटते रहे, नुकसान हो गया। तो अब इतनी सारी चीज़ों को जोड़ते जोड़ते बड़ा मुश्किल है। अब बोलती ना, मैं तो मैं घर से भी व्लॉग बनाने लायक नहीं रही हूँ, कहाँ जाऊँगी मैं ब्लॉग बनाने। जिस दिन बारिश हुई ना, उस दिन हमें भूखा सोना पड़ा। मैं खाना बनाती गैस के ऊपर, गैस के ऊपर कहाँ से खाना बनाती, मुझे तो रहने लायक भी वहाँ पे छत ढूंढने लायक भी नहीं था उस टाइम, जिस टाइम बारिश हो रही थी। तो अभी मानो टोटल बारह तेरह दिन हुए, तो इन बारह तेरह दिनों में मेरी ज़िंदगी में इतने बड़े बड़े तूफ़ान आ गए, कमाने का जरिया नहीं रहा, रहने के लिए घर की छत नहीं रही, जो हमारा आय का सोर्स था वो ख़त्म हो गया। मेरे पास सिर्फ दो बकरियां बची है, एक उसका बच्चा है। आइडिया लगाओ आप, मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ, सही बोलती हूँ मैं, मैं कुछ नहीं कर सकती, मेरे हाथ में कुछ बचा ही नहीं है। मेरी आँख में आंसू तक नहीं आते यार, मैं सारी रात पूरा दिन मुझे चैन नहीं होती, मुझे नींद नहीं आती है कसम से। मैं जब भी सोचती हूँ ना, मेरा दिमाग ख़राब हो जाता है। सोचती हूँ नहीं टेंशन करनी, पता नहीं कहाँ से वो टेंशन, फिर से वही टेंशन आ जाती है। मैंने पता क्या सोचा था, मैंने थोड़ा जोड़ के रखा कि मैं <clears throat> चलो इस साल हमारे जब वो <clears throat> मामा जी की बरसी होगी ना, वो निपट जाएगी तो हम ना थोड़ा घर बनाएंगे अपने लिए, दो कमरे बनाएंगे, बच्चों के लिए बनाएंगे। वो सपना भी टूट गया, जो कमाती थी वो सपना भी टूट गया। क्योंकि इंसान ना थोड़ा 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 जोड़ता है, पर जब वो जुड़ा हुआ टूट जाता है ना, वो जुड़ना आसान नहीं होता। मैं मैंने वीडियो बना करके रखी है, मैं आपको अपने जो मेरे घर की हालत है ना उसकी वीडियो बताऊंगी मैं आपको कल, कल व्लॉग डाल, डालूंगी। फिर आप लोग बोलोगे ना आपने कंप्लेंट करनी थी, प्रधान मेंबर इसको उसको दिखाना था। हमने हेल्प मांगी, सबसे हेल्प मांगी हमने, पर वक्त पर कोई हेल्प नहीं करता है यार, कोई हेल्प नहीं करता, कोई किसी का नहीं होता है। चलिए मैं ब्लॉग को यहीं ख़त्म करती हूँ। मैं ज़्यादा दुखी नहीं होना चाहती और मैं आप लोगों को भी दुखी नहीं करना चाहती हूँ, क्योंकि मुझे पता है मेरे दुख से आप लोग भी बड़े परेशान हो जाते हो। आप सभी लोग अपना ख्याल रखिएगा। जय माता दी।